हेलो एवरीवन, ये है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आप देख रहे हैं staad pro tutorial सीरीज़। आज की वीडियो में हम देखेंगे किस तरह से फाउंडेशन हम डिज़ाइन करते हैं स्टैड प्रो में। देखिए, दो तरीके हैं फाउंडेशन डिज़ाइन करने के। सबसे पहले मैं एक स्ट्रक्चर बनाता हूँ या एक कॉलम है। इस कॉलम के लिए हमें एक फाउंडेशन, आइसोलेटेड फाउंडेशन डिज़ाइन करनी है। सबसे पहले हम इसको एक सपोर्ट देते हैं, प्रॉपर्टी दे देते हैं इसको हम four hundred by four hundred M M की एक कंक्रीट का कॉलम है। ठीक है, लोड, एक लोड ऐड करते हैं हम डेड, केवल एक लोड करते हैं डेड। डेड के अंदर सेल्फेट प्लस एक नोडल लोड ले लेते हैं जो लग रहा है आपका 50 किलो न्यूटन। ठीक है, माइनस लगाते हैं यहाँ पे जिससे डाउनवर्ड लग जाए ये। ठीक है, अब हम एनालाइज एंड प्रिंट पे क्लिक करते हैं, ऑल ऐड क्लोज और एनालाइज कर देते हैं। ये एक कॉलम हमारा एनालाइज हो गया, इसके ऊपर लोड लगा हुआ है। अब हमें जो फुटिंग डिज़ाइन करनी है, देखिए ये है हमारा एक कॉलम 400 बाय 400, सॉरी ये हमारा एक कॉलम है जिसको हमने साइज़ दिया है 400 बाय 400 एम एम। ठीक है, फुटिंग कहाँ डिज़ाइन होगी हमारी? फुटिंग यहाँ डिज़ाइन होगी सपोर्ट पे। ठीक है, अब हमें क्या पता होना चाहिए, फुटिंग की depth, pedestal, bearing capacity, reinforcement footing का, ये सब हमें डिज़ाइन करना है। तो इसके लिए देखिए दो तरीके हैं। हमें एक फाउंडेशन डिज़ाइन करने के लिए क्या चाहिए होता है, ऊपर से कितना फोर्स लग रहा है ग्राउंड में, और उस फोर्स को बेयर करने के लिए हमें चाहिए होती है फुटिंग। अब फाउंडेशन डिज़ाइन करने के लिए फोर्स चाहिए तो पहले तो ये फोर्स पता कर लेते हैं कितना है। ठीक है, जो यहाँ लग रहा है, तो उसके लिए क्या है, कुछ नहीं, पोस्ट प्रोसेसिंग में जाना है, डन, और इस जॉइंट को सिलेक्ट करना है और रिपोर्ट, और हमें यहाँ पे सपोर्ट रिएक्शन, ओके। देखिए यहाँ पे हॉरिजॉन्टल फोर्स ज़ीरो है और वर्टिकल फोर्स है seventy two point six one nine kilo newton, और जेड डायरेक्शन में फोर्स ज़ीरो है, मोमेंट इन एक्स ज़ीरो है, वाई ज़ीरो है और जेड भी ज़ीरो है। ठीक है, नोड नंबर टू पर यहाँ कोई मिस्टेक हो रही है क्योंकि मोमेंट तो आनी चाहिए थी यहाँ, है ना, क्योंकि फिक्स सपोर्ट है। मोमेंट इसलिए नहीं आ रही क्योंकि यहाँ पे हमारा पूरा एक्सियल लोड है, इसलिए यहाँ कोई मोमेंट जनरेट नहीं हो रही। अगर मोमेंट जनरेट कर रही है तो हम एक लोड और लगा लेते हैं। चलिए हमें मोमेंट जनरेट करनी है तो हम इसी के अंदर एक नोडल लोड में के अंदर ही लगा देते हैं एक्स डायरेक्शन में 10 किलो न्यूटन या 70 किलो न्यूटन। अब इसमें अच्छी खासी मोमेंट जनरेट हो जाएगी। एनालाइज कर देते हैं। अब दोबारा गए हम पोस्ट प्रोसेसिंग, सपोर्ट को सिलेक्ट किया, report, support reaction, done, okay, ये आ गया। देखिए मूवमेंट आ गई 420। अब एक्स में भी फोर्स लग रहा है इसमें, ठीक है। ये हमारे इस सपोर्ट की ये ये डाटा हमें चाहिए। ये डाटा किस लिए चाहिए हमें, एक फाउंडेशन डिजाइन करने के लिए, ठीक है। इस फोर्स को रेसिस्ट करने के लिए क्या चाहिए हमें, एक बेरिंग कैपेसिटी सॉइल में, ठीक है। उसी के ऊपर हम एक फाउंडेशन डिजाइन करेंगे, उसी के ऊपर हमारा एक कॉलम होगा, ठीक है। अब दो तरीके हैं, या तो सॉफ्टवेयर एक आता है आपका स्टैड फाउंडेशन, देखिए यहाँ पे आइकन है, या तो इससे कर लो डिज़ाइन, या फिर आती है Excel sheet. Excel sheet में फॉर्मूले सेट कर देते हैं और बस हमें इनपुट डालना होता है। जैसे कि एक आइसोलेटेड की मेरे पास ये है फाउंडेशन डिज़ाइन की शीट, ये वाली। इसमें देखिए क्या पूछ रहा है, फुटिंग नंबर वन, ठीक है। इसका फुटिंग का केस क्या है, लोड केस वन, एक ही लोड है हमारे पास, डेड लोड लाइव लोड, एक ही केस है। एक्सियल फोर्स, वो एम एक्स एम जेड, ये तीनों चीज़ डालनी है। तो ये तीन चीज़ कहाँ मिलेगी हमें, रिपोर्ट में थी हमारी, ये रही, तीनों जीरो है, सेवेंटी है, दोनों कितनी है सेवेंटी और seventy two point six one nine. Axial force कितना है हमारा सेवेंटी टू, एम एक्स कितना है ज़ीरो, एम जेड कितना है चार सौ बीस, ठीक है। एफ एक्स की इसमें ज़रूरत नहीं है, बस एक्सियल लोड और मोमेंट ले लिए हमने। पेडिस्टल साइज हमने 500 500 एम ले लिया। Weight of the soil, weight of the soil यहाँ पे हमने ज़ीरो ले लिया। टोटल एक्सियल फोर्स आ गया इतना, ठीक है। और बेरिंग कैपेसिटी मान लीजिए हमने ले ली 150, ठीक है, कंक्रीट 25। उसके बाद ये डिज़ाइन करेगा। यहाँ पे देख रहे हो ये फेल हो रही है, और अगर हम यहाँ पे देखिए जो है आपका मैक्सिमम और minimum pressure P X, P max, sorry P max और पी एन, ये पॉजिटिव नेगेटिव आ रहा है। और यहाँ पे देखिए सेव हो रही है हमारी इन शेयर, ये हमारी सेफ है शेयर में, पर इसमें रिइंफोर्समेंट नहीं आया है अभी। तो अगर हम बेरिंग कैपेसिटी को बढ़ा दें, इसको कर दें 250, तो क्या होगा? सॉरी, मुझे लग रहा है कि ये Excel sheet दोबारा स्टार्ट करनी पड़ेगी, क्योंकि ओके, यहाँ पे हमने डाटा डाला और यहाँ पे हमारा आउटपुट हो गया। कभी कभी एक्सेल शीट काम नहीं करती है तो हमें दोबारा स्टार्ट करके ऑन करनी होती है। ये देखिए हमने डिज़ाइन में डाटा डाला, यहाँ पे इनपुट, और यहाँ इन्होंने आउटपुट दे दिया है, ठीक है। ये इसका स्टील है, ठीक है। आपको लग, लगता हो शायद आपको समझ में ना आया हो तो मैं बता दूँ, हर कंसल्टेंसी या कंपनी जिसमें भी हम जाते हैं तो इंडस्ट्री में हर किसी की अपनी अपनी एक्सेल सीट्स होती हैं। जैसे एक एक्सेल सीट ये क्लोज़ की मैंने, एक और मेरे पास एक्सेल सीट है, ये रही, ये थोड़ी अलग है। इसमें देखिए आपको यहाँ फोर्स डालना है पी, यहाँ डालना है एल एक्स कॉलम का साइज़, यहाँ बेरिंग कैपेसिटी, या मिनिमम विड्थ डेप्थ, और ये फुटिंग रिक्वायर साइज़ ये बता देगा, और यहाँ पे रेनफोर्समेंट बता देगा। जैसे कि हमारा फोर्स कितना था यहाँ पे 70, ठीक है, और बेरिंग कैपेसिटी हम कर देते हैं 150। देख रहे हो आप जैसे ही हम कुछ कर रहे हैं चेंज हो रहा है। अगर बेरिंग कैपेसिटी को हम करते हैं 10 तो देखिए रिसाइज ये फेल हो गया, चेक कीजिए 10 में। अगर मैं 100 करता हूँ 100 तो देखिए यहाँ ये पास हो गया फर्स्ट वाला ये, ठीक है। इस तरह से हम कर सकते हैं फुटिंग डिज़ाइन। या फिर हम एक तरीका और है कि स्टैट फाउंडेशन, ये आपका स्टैंड फाउंडेशन ये इंस्टॉल होगा तभी आपका चलेगा। यहाँ पे देखिए रन स्टैट फाउंडेशन, ये हमारा ऑन हो गया है स्टैट फाउंडेशन। इसमें कुछ नहीं करना होता, कुछ भी नहीं करना होता। देखिए ये स्टैट फाउंडेशन आ गया। यहाँ पे हमें सबसे पहले करना है क्रिएट जॉब। क्रिएट जॉब के नाम यहाँ पे नाम डाल देते हैं, जो आइसोलेटेड है हमारी ये फुटिंग, आइसोलेटेड हमने डाला, यूएस को हम इंडिया कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं यहाँ पे, ओके यहाँ पे अभी कोई लोड नहीं है। देखिए यहाँ पे डाटा नहीं आ रहा लोड का, इसका मतलब कुछ दिक्कत है। तो हम एक तरीका कर सकते हैं कि आप इसको एनालाइज कीजिए। एनालाइज तो ये है, इसको सेव एज कीजिए, सेव एज डेस्कटॉप पे हम एक फोल्डर बना लेते हैं। डेस्कटॉप पे एक फोल्डर बनाया हमने फुटिंग नाम से, और ये फाइल उसके अंदर सेव कर दी और स्टैड प्रो को क्लोज कर दिया। और यहाँ पे देखिए इंपोर्ट स्टैड का आइकन है, यहाँ से इंपोर्ट किया उस फाइल को, डेस्कटॉप फुटिंग ये रहा, यहाँ से इंपोर्ट किया। देखिए आ गया डेड जो हमने बनाया था, D A D spelling mistake थी, इंपोर्ट। देखिए यहाँ पे एक ये छोटा सा दिखाई दे रहा है, इस पर रिएक्शन के सिंबल्स हैं। अब यहाँ पे क्रिएट जॉब पे जाना है और यहाँ पे आइसोलेटेड। एक बात मैं बता दूँ, अभी मैंने वहाँ से जब क्लिक किया था तो इसमें डाटा नहीं आया था, दिक्कत हो जाती है क्योंकि क्रैक सॉफ्टवेयर हैं इसलिए इनमें दिक्कत आ जाती है, तो मुझे दोबारा सेव करके इंपोर्ट करना पड़ा। और यहाँ पे लोड आ चुका है, इसको नीचे ले आते हैं और यहाँ क्रिएट जॉब कर देते हैं। बस इतना करना है। यहाँ पे देखिए आइसोलेटेड फुटिंग बन चुकी है। यहाँ पे कुछ पैरामीटर है जैसे कि unit weight of concrete, maximum minimum spacing, ये सब कवर सॉइल, ये सब डालने के बाद जब आप फुटिंग डिज़ाइन पे क्लिक करेंगे, येस नो पूछेंगे तो आपकी फुटिंग डिज़ाइन हो जाएगी। ये देखिए यहाँ पे मैनुअली भी पूरी डिज़ाइन है, आप इसको पीडीएफ में वर्ड फाइल में ले सकते हैं और अगर इसकी आप ड्राइंग देखना चाहें तो ऑटोकैड ड्राइंग भी इन्होंने बना दी है। एट एम एम का डाया एट फिफ्टी स्पेसिंग पे, ठीक है। ये पूरी डिज़ाइन है, इसमें आप इसकी ये प्लान भी देख सकते हो ड्राइंग का, five point four into five point four और पॉइंट थ्री ज़ीरो सिक्स तीन सौ एम एम की डेप्थ ली है फुटिंग की। ये आपका कॉलम है बीच में और ये आपकी फाउंडेशन है, ठीक है। ये कैलकुलेशन सीट है इसकी और ये आपके रेनफोर्समेंट डिटेलिंग है। इसको यहाँ से आप सेव एज ऑटोकैड ड्राइंग भी कर सकते हैं। देख रहे हो आप यहाँ पे ऑटोकैड डॉट डी डब्ल्यू जी ये। तो इस तरह से हम स्टैट प्रो में फाउंडेशन डिज़ाइन करते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो या आप इसमें कुछ इम्प्रूवमेंट या फिर किसी और चीज़ की वीडियो या ट्यूटोरियल चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you everyone.